किसी पर अगर Y category, X category, Z category की अगर सुरक्षा है, इतनी बड़ी घटना होना, सुबावे के उलियां खड़ी होंगी और जब जिस पर category वाली security हो और पहले से minister रहे हो, और इतने influential व्यक्ति थे, जिनका संपर्ग बड़े बड़े लोगों से था, उनके पाँ इतना बड़ा security कवर था, उसके बाद हत्या हो गई हो, तो यह चूक है, और इस तरह अगर हत्या होई तो किसी की भी हत्या हो सकती है, और याद कीजिए, एक बार तो प्रेस में ऐसे ही कोई इंट्रिबू दे रहे थे, प्रेस से ही निकल करके हत्या कर दी गई थी, तो अब तो आप से खड़े हो करके भी डर लगता है, आप से नहीं कहीं गाड़ी रोकने से भी डर लगता है, आईडी नीचे करता है, कानू वेस्था बनी रहें, उसी दिशा में काम करें, जो घटना हुई है, वो दुखद है, और किस कारण हुई है, प्रसासन, साशन और हमारे प्रेस के साथी आप सब जानते हैं, सरकार को न्याय करना चीए, एक चौकिन चार्ज या वहाँ पर मौके पे कोई और छोटा अदिकारी हट जाए, उससे कानू वस्था नहीं समलेगी, जिस समय ये प्रसाशन निकलने का काम शुरू हुआ, कम से कम प्रसासन को इस बात का ध्यान रखना चीए था, कि जो प्रसाशन निकलना है, उसका रूट क्या है, रूट पे पूरी सुरक्षा है के नहीं है, परियावत पुलिस है के नहीं है, और उसके साथ-साथ, उन लाउडी स्पीकर्स पे क्या बजाये जा रहा है, अगर ये बात मैं कहूं, तो हो सकता है सरकार कुछ और बात कहे, लेकिन कम से कम प्रसाशन को ये ध्यान रखना चीए था, कि आखिर क्या बजा रहे हैं, क्या किसी को अपमानित कर रहे हैं, तो ये पूरी जिमेदारी साथन की थी, सरकार की थी, साथन की चूक की वज़े से इतनी बड़ी घटना हुई, केवल वहराईश में नहीं, इसी त परियाद पुलिस नहोने की बज़े से, परियाद सुरश्चा के इंदजाम ना करने की बज़े से, बहुत से लोगों को अपमानित होना पड़ा, और लाठी चली, बहुत से लोगों को चोट आई है, इधर आप उत्तपदेस में देख रहे होगे, कि भारती जंता पार्टी के लोगों मनमानी कर रहे हैं, लखीमपुर में किसने नहीं देखा, कि बिधाई के जाबड मारा गया, और फिर क्या कारबाई होई, क्या कारबाई होई सोचिया, अगर वो F.I.I. लिखाना चाहते हैं, तो F.I.I. नहीं दर्ज होगी, क्या इड्मिर्सासन को सो मोटो लेकर के नहीं F.I. दर्ज करनी चीए थी, प्रसासन को खुद लॉइन ओर के वो बहतर बनाने के लिए लोगों की नजर में ये जायस अंदेश, कि हाँ प्रसासन काम करता है, एक्ट करता है, और वहां के जिलादीकारी कोई पहली बार थोड़ी ये देख रहे हैं तमाशा, इससे पहले भी समाजवादियों पर इन्होंने लाठी चलाए, समाजवादियों को अपमानित किया, समाजवादी पार्डी को अलग तरीके से नजर से देखते हैं, तो क्या हुआ के जिलादेगारी तमाशा नहीं देख रहे हैं, अब तो उन्हीं के बिधाय को तमाशा पढ़ ग यह इनकी सोची समझी चाल है, मैं जनता से अपील करूँगा कि भारते जनता पार्डी की चाल समझे, यह नफरत या जगडा कराके ही समाज को बाट करके अपने राध्य ते गलाब लेना चाहते हैं